नमस्ते दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र, महाराजा जीवाजीराव शिंदे महाविद्यालय श्रीगोंदा हिंदी विभाग आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। आज हम लोग विराम चिन्ह के बारे में जानकारी देंगे। यह विराम चिन्ह का पाठ्यक्रम जो है, यह सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय पुणे के एमआईएल के पाठ्यक्रम में दिया गया है। आज हम लोग इसी विराम चिन्ह का संक्षिप्त स्पष्टीकरण देखेंगे। विराम चिन्ह हिंदी भाषा में या किसी भी भाषा में विराम चिन्ह का अपना स्थान होता है। भाषा बोलते समय, लिखते समय कहाँ रुकना चाहिए, किस औचित्य की आवश्यकता है, कहाँ ठहरना चाहिए और कहाँ पूर्ण करना चाहिए, इसके संदर्भ में विराम चिन्ह हमें जानकारी देते हैं। विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना। विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना। वक्ता अपने भावों एवं विचारों को व्यक्त करते समय वाक्य के अंत में या कभी-कभी बीच में ही सांस लेने के लिए रुकता है, इसे ही विराम कहते हैं। इस प्रकार की रुकावट या विराम सांस लेने के लिए, सांस लेने के अतिरिक्त अर्थ की स्पष्टता के लिए भी आवश्यक है। दोस्तों, विराम चिन्हों को बदलने से वाक्य के वाक्य के अर्थ भी बदल सकते हैं। विराम चिन्हों के बदलने से वाक्य के अर्थ भी बदल सकते हैं। विराम चिन्ह की आवश्यकता क्यों है, इसके लिए हम लोगों ने जो स्क्रीन पर आपको वाक्य दिया है वह देखिए। पहले वाक्य में देखिए दोस्तों, उसे रोको मत जाने दो, उसे रोको मत जाने दो। और दूसरा वाक्य में देखिए हम लोगों ने अल्प विराम कहा दिया है, उसे रोको मत जाने दो, उसे रोको मत जाने दो। इस वाक्य में देखिए दोस्तों, वहाँ पर हम लोगों को दिखाई देता है कि अल्प विराम हम लोगों ने जहां जहां दिया है उसके कारण वाक्य का अर्थ बदल गया है। आप देखते हैं दोस्तों, हिंदी में या भाषाओं में जो विराम चिन्ह महत्वपूर्ण है वह किस प्रकार के हैं, यह हम लोग इस कोष्टक के द्वारा देखने वाले हैं। सर्वप्रथम हम लेते हैं पूर्ण विराम। यहां पर स्क्रीन पर आपको पूर्ण विराम आपको दिखाई दे रहा है। विशेष रूप से आप इसे कहते हैं साइन ऑफ फुल स्टॉप, और यह महत्वपूर्ण विराम चिन्ह है। इसके ये विराम चिन्ह कब लगाया जाता है, हम रोज उपयोग में लाते हैं। जब वाक्य खत्म हो जाता है तब वाक्य के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। जब वाक्य खत्म हो जाता है तब वाक्य के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। उदाहरणार्थ, मोहन स्कूल जाता है, अंत में हमने पूर्ण विराम खड़ी पाई यहां पर दी है। अब दूसरा चिन्ह है अर्धविराम।
विशेष रूप से हम जिसे कहते हैं साइन ऑफ सेमीकॉलन। ये जो अर्धविराम है कब लगाया जाता है यह हम लोग देखते हैं। पूर्ण विराम से कुछ कम, अल्प विराम से अधिक देर तक रुकने के लिए अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है। पूर्ण विराम से कुछ कम, अल्प विराम से अधिक देर तक रुकने के लिए अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है। अर्थात एक वाक्य या वाक्यांश के साथ दूसरे वाक्य या वाक्यांश का संबंध बताना हो तो वहां अर्ध विराम का प्रयोग होता है। उदाहरणार्थ यह वाक्य हम लोग स्क्रीन पर देखते हैं, सूर्यास्त हो गया, लालिमा का स्थान कालिमा ने ले लिया, लालिमा का स्थान कालिमा ने ले लिया। यहां पर देखिए सूर्यास्त हो गया की जगह पर हम लोगों ने अर्ध विराम लगाया है। दूसरा Viram Chinh है दोस्तों अल्प Viram Chinh, जिसका प्रयोग हम लोग बहुत बार करते हैं, वह है अल्प विराम। जहां थोड़ी देर से रुकना पड़े, जहां थोड़ी देर से रुकना पड़े वहां अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अर्थात एक से अधिक वस्तुओं को दर्शाने के लिए अल्प विराम चिन्ह लगाया जाता है। उदाहरणार्थ वाक्य देखते हैं, मैंने भारत में पहाड़, झरने, नदी, खेत, इमारत आदि चीजें देखी थी। यहां पर देखिएगा दोस्तों, पहाड़, झरने, नदी, खेत, यहां पर अल्प विराम का हमने प्रयोग किया है। अगला Viram Chinh है जो महत्वपूर्ण है, प्रश्न चिन्ह। विशेष रूप से प्रश्न चिन्ह जो है, प्रश्न चिन्ह के लिए हम लोग प्रश्न चिन्ह का उपयोग कहाँ करते हैं, इसके आसान परिभाषा है, हम सभी लोग जानते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य के अंत में प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अर्थात जब किसी वाक्य के वाक्य में सवाल पूछे जाने का भाव उत्पन्न हो तो उस वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरणार्थ, वह क्या खा रहा है? प्रश्न चिन्ह। वह कहाँ जा रहा है? प्रश्न चिन्ह। सोनल कब स्कूल से लौटेगी? प्रश्न चिन्ह। जिस समय ऐसे प्रश्न चिन्हों का प्रश्नार्थक वाक्य हो वहां पर प्रश्न चिन्ह का प्रयोग होता है। अगला चिन्ह है विस्मयादि बोधक चिन्ह। इसे आश्चर्य चिन्ह भी कहा जाता है। विस्मयादि बोधक चिन्ह विशेष रूप से विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग वाक्य में हर्ष, विषाद, विवाद, विस्मय, घृणा, आश्चर्य, करुणा, भय इत्यादि का बोध कराने के लिए किया जाता है। ध्यान में रखेगा दोस्तों, विवाद, हर्ष, विस्मय, घृणा, आश्चर्य, करुणा, भय इत्यादि का बोध कराने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है वह है विस्मयादि बोधक चिन्ह। आपको स्क्रीन पर यह चिन्ह दिखाई दे रहा है। इसका प्रयोग अवयव शब्द से पहले किया जाता है। उदाहरणार्थ, वाह कितना सुंदर वृक्ष है, अरे बाप रे वहां पर सांप है। अनेक वाक्य हैं वहां वहां पर विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। आप देखते हैं दोस्तों, अगला चिन्ह है अवतरण चिन्ह। अवतरण चिन्ह जिसे हम लोग उद्धरण चिन्ह भी कहते हैं। किसी की कही हुई बात को उसी तरह प्रकट करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। किसी की कही हुई बात को उसी तरह प्रकट करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरणार्थ, जयशंकर प्रसाद ने कहा है, जीवन विश्व की संपत्ति है। जयशंकर प्रसाद ने कहा है, जीवन विश्व की संपत्ति है। अनेक ऐसे वाक्य बन सकते हैं। इसी के बाद हम लोग जो चिन्ह अब देख रहे हैं जिसकी पहचान करनी जरूरी है, जिसे आप लोग डैश कहते हो, निर्देशक या रेखिका चिन्ह। निदेशक या रेखिका चिन्ह। निदेशक चिन्ह का प्रयोग विषय विवाद संबंधी प्रत्येक शीर्षक के आगे, उदाहरण के पश्चात, कथोपकथन के नाम के आगे इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे डैश, जैसे डैश, फल, सब्जी, मसाले इत्यादि। फल, सब्जी, मसाले इत्यादि। विवरण चिन्ह जिसे हम लोग साइन ऑफ कॉलन डैश कहते हैं, यह चिन्ह है विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह का प्रयोग वाक्यांश के विषयों में कुछ सूचक निर्देश आदि देने के लिए किया जाता है। विवरण चिन्हों का प्रयोग वाक्यांश के विषयों में कुछ सूचक निर्देश देने के लिए किया जाता है। आम के निम्न फायदे हैं, वहां पर हम लोगों ने विवरण चिन्ह दिया है। अगला है दोस्तों महत्वपूर्ण अपूर्ण viram Chinh. अपूर्ण viram Chinh, जब किसी शब्द को अलग दर्शाया जाता है तो वह उपविराम या अपूर्ण विराम कहा जाता है। अर्थात जहां पर किसी वस्तु का या विषय के बारे में बताया जाए तो वहां पर उपविराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरणार्थ, कृष्ण के अनेक नाम मोहन, श्याम, मुरली, कान्हा। इसके बाद देखते हैं दोस्तों योजक viram Chinh.
योजक Viram Chinh दो शब्दों में परस्पर संबंध स्पष्ट करने के लिए तथा उन्हें जोड़कर लिखने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। देश के जवानों ने तन मन धन से देश की रक्षा के लिए प्रयत्न किया है। ये शब्द देखिएगा, तन मन और धन की जगह पर योजक Viram Chinh का प्रयोग किया है। उसके बाद का चिन्ह है दोस्तों कोष्टक। ब्रैकेट्स के या ब्रैकेट्स के अनेक प्रकार हैं और उसमें से तीन प्रकार महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अब देखिएगा, वाक्य के बीच में आए शब्दों अथवा पदों का अर्थ स्पष्ट करने के लिए, वाक्य के बीच में आए शब्दों अथवा पदों का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कोष्टक का प्रयोग किया जाता है। अर्थात कोष्टक चिन्ह का प्रयोग अर्थ और अधिक स्पष्ट करने के लिए शब्द अथवा वाक्यांश को कोष्टक के अंदर लिखकर किया जाता है। उदाहरणार्थ, धर्मराज कोष्टक में है युधिष्ठिर, सत्य और धर्म के संरक्षक थे। धर्मराज कोष्टक में है युधिष्ठिर, सत्य और धर्म के संरक्षक थे। इसके बाद जो महत्वपूर्ण चिन्ह माने जाते हैं उसमें है तुल्यता सूचक चिन्ह। हम सभी लोगों को पता है कि इक्विलेंस या आप लोग जिसे कहते हैं इक्विलिटी इंडिकेटर सिंबल, यहां पर देखिएगा वाक्य में शब्दों की तुलना या बराबरी करने में तुल्यता सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तुल्यता सूचक चिन्ह, अच्छाई बुराई। आगे आते हैं विस्मरण चिन्ह या त्रुटिपूरक चिन्ह। विस्मरण चिन्ह या त्रुटिपूरक चिन्ह। विस्मरण चिन्ह का प्रयोग लिखते समय किसी शब्द को भूल जाने पर किया जाता है। विस्मरण चिन्ह का प्रयोग लिखते समय किसी शब्द को भूल जाने के बाद किया जाता है। राम बहुत विस्मरण चिन्ह दिया है, लड़का है। अब यहाँ पर बहुत अच्छा बुरा जो भी है ये शब्द देना हम लोग भूल गए हैं, इसलिए यहाँ पर हमने विस्मरण चिन्ह दिया है। इसके बाद का चिन्ह है पुनरुक्ति सूचक, इसे हम लोग कहते हैं रिपीट पॉइंटर। पुनरुक्ति सूचक, पुनरुक्ति सूचक चिन्ह का प्रयोग ऊपर लिखे गए किसी वाक्य के अंश को दोबारा लिखने से बचने के लिए किया जाता है। आप लोग इस प्रकार करते हो पुनरुक्ति सूचक, तो पुनरुक्ति सूचक चिन्ह का प्रयोग ऊपर लिखे किसी वाक्य के अंश को दोबारा लिखने से बचने के लिए किया जाता है। अब देखिए दोस्तों, कुछ जो चिन्ह हैं अधिक प्रयोग में नहीं लाते, लेकिन फिर भी उनका महत्व अपना अलग है। रेखांकन चिन्ह, अंडरलाइन आप लोग जिसे कहते हैं, किसी भी वाक्य में महत्वपूर्ण शब्द, पद, वाक्य को रेखांकित करने के लिए रेखांकन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। गोदान अंडरलाइन किया है, उपन्यास प्रेमचंद द्वारा लिखित सर्वश्रेष्ठ कृति है।
अब अगला चिन्ह है लाघव चिन्ह। विशेष रूप से लाघव चिन्ह किसी बड़े तथा प्रसिद्ध शब्द को संक्षेप में लिखने के लिए उस शब्द का पहला अक्षर लिखकर उसके आगे शून्य लगा देते हैं, अथवा यह शून्य ही लाघव चिन्ह कहलाता है। डॉक्टर के लिए डॉ लगाकर वहां पर शून्य लिख देते हैं, पंडित के लिए प लगाकर आगे शून्य लिख देते हैं, उसे कहते हैं लाघव चिन्ह। इसके बाद कुछ गणितीय चिन्ह है, उसमें से महत्वपूर्ण चिन्ह जो है प्रतिशत चिन्ह, sign of sign of percentage, प्रतिशत चिन्ह। अब ये प्रतिशत दर्शाने के लिए इसका प्रयोग होता है। इस प्रकार दोस्तों हमने कुछ महत्वपूर्ण चिन्हों को कहाँ लगाते हैं उदाहरण सहित इसकी व्याख्या करने का प्रयास किया है। आप लोग भी, आप लोग भी इन चिन्हों का प्रयोग करके अपनी भाषा में, लिखावट में शुद्धता लाने का प्रयास कर करे, यही अपेक्षा यहाँ व्यक्त करता हूँ। और यहाँ पर विराम चिन्हों की जो जानकारी है उसे मैं पूर्ण विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय कर्मवीर।